Hi guys, welcome back to Finlife और आज के हमारी कंपनी होने वाली है एक जो कंपनी काफी एतिकल है और Tata Birla के नाम की ही कंपनी है कंपनी का मार्किट कwynbeiter सdag नाम का है चीन हपिंडरीक और अलर्क सि blending में शिंडरीक और सकू tędy एते दिगर таким आपके हैं खरतु करें, चाहिकी क हैं। और यह सारे कंपनी मेरा हैं हाजी हम बात करने वाले हैं बजाज chamado शुल को मेरे हैं। कंपनी का एक और प्रोडक्ट है नो मार्क्स के नाम से आपने काफी सुना वेगा पॉपिलर होईगी पॉपिलर है यह नो मार्क्स और बहुत सारे मेजर ब्रैंड अम्बैसेटर्स को यह यूज करती ही रहती है यूपर यूज के चाइए चम्पनी है अ harry परिनीती चोपडा तो इस तरह की चीजें हैं जो कंपनी और बात करें और आंधोर से चलें चलें हम देख सकते हैं कि कंपनी में institutional और mutual fund holding आपकी 33% की है जो काफी strong है किसी भी company के लिए as investment point of view से इसी के साथ ही अगर हम देखें company का जो dividend है वो भी काफी strong है लगबग 10% का dividend देती है तो इसको अगर अगर आप मालो अगर आप company में एक लाग रुपे इंवेस्ट करते हो तो दस हजार रुपे तक आपको हर साल dividend की रूप में मिलेंगे तो यह company की बहुत हथ बहुत सही बात है कि company regular dividend देती है और लगबग 10% का dividend देती है जो मैसिव है इसे के साथ ही capital appreciation अलग मिलता है इस company में तो सबसे जादा यूनीक चीज़ इस company के बारे में यही है जो हमको बहुत attract करती है तब ही हम इस company को लेकर आएं आज तो यूजिली क्या होता है बहुत सारे लोग यह देखते हैं कि ऐसी companies में invest करें जो dividend देती है तो बजाज 100% का dividend company ने announce करा था जो काफी मैसिव है और उस हिसाब से आपको लगभग स्टॉक का रेट चल रहा है 130 रुपए के आसपास और 130 के इसाब से अगर देखें एक 130-140 रुपए के आसपास चल रहा है और 14 रुपए का dividend आपकी फेस आल्यूपए मतलब की 14 रुपए का dividend जो काफी जादा बड़ा dividend है देने के लिए तो company usually पैसा अपने पास होड़ नहीं करके रखती है sales ग्रो कर रही है profitability ग्रो कर रही है लेकिन dividend बहुत स्टॉंग देती है तो sales figure की बात करें तो 2015 से 2019 में company अपनी sales increase करी है और 852 करोड़ 23 करोड़ की sales थी जो इंक्रीज करके company ने 890 करोड़ की sales कर ली 2014 में 670 की sales थी 670 करोड़ की वहां से company ने 2015 में काफी massive जंप लिया था लगभग 500 करोड़ का या फिर आप बोलें तो 25% sales company की increase कर गी थी 2014-15 में और काफी बढ़िया था वह company sales growth बहुत ज्यादा strong नहीं है लेकिन sales आपकी तब भी growth कर रही है company की और इसी की साथ यह अनिक पर share की बात करें और profitability की बात करें तो वह भी growth कर यह है और अब 2019 में company profitability IT 221 करोड़ की और company का जो profitability का growth rate है वो लगभग 6.44% का है year on year पिछले 5 सालों में company की growth rate अच्छी रही है और company की जो हम expect करें 2019 में से आगे 2024 तक अगर company 6% पर यह लगभग growth करती रही तो हम expect करते हैं कि 2024 में लगभग stock का rate जो है वो जो stock का earning पर company का earning पर शहर है वो 20.52 हो जाएगा इसी के साथ ही अगर हम देखें कि trade receivables company के बहुत कम है बहुत ज्यादा नहीं है 900 करोड का turnover करती है और सिर्फ 37 करोड मार्केट से लेना होता है जो बहुत कम है which is excellent in the company और company का price band अगर देखें तो company का price कुछ time पहले काफी जादा high चल रहा था अगर 2012 में बात करें तो 120 रुपे का stock का rate था और वो धीरे धीरे increase करके 2015 तक आपका 400 के आसपास पहुच गया और 2018 में 500 के आसपास पहुच गया और currently अगर बात करें तो 130 रुपे के आसपास है और low लगाया था company ने 120 काई तो उसी जगा support लिया company ने जहां पर यह पहले थी और बहुत अच्छा rate है बहुत अच्छा level है जहां पर यह company अब आ गई है और investment point of view स से काफी स्ट्रॉंग है आपको plus 10% का dividend मिलता है और यहां से growth upside भी हम लोग काफी स्ट्रॉंग देख रहे हैं बजाज consumer care limited में तो काफी obviously बजाज का नाम भी है तो company काफी सही भी है long term point of view से और जो ethical parameters है वो भी सही है तो आप expect नहीं करोगी कि यह company कोई fraud करेगी आपके साथ या फिर एकदम से इसका stock का rate बहुत बुरी तरह गर जाएगा ऐसा नहीं expect कर सकते हैं तो बजाज consumer care एक regular income के लिए बहुत अच्छे investment opportunity बन सकते हैं आगी का price देखते हैं कि capital appreciation क्या हो सकता है कि 2024 में हम लोग क्या expect करते हैं कि अगले 5 सालों में क्या return आपको minimum मिल सकता है तो ह इस हिसाब से आप expect कर सकते हो कि आपको लगभग अगले आने वाले 5 सालों में जो इसका stock का rate हो जाएगा वो लगभग 441 तो आप expect कर सकते हो on the minimum side अगले 5 सालों में और यह जल्दी भी हो सकता है क्योंकि major reason यह है company का company का rate जो है वो stock का 131 का है हमने एक साल पहले जब वीडि 44 का rate था और company का rate तब से काफी नीचे आ गया है और यह बहुत लुक्रेटिव और अच्छी investment opportunity बनाती है बजाज consumer care limited में company में managing director सुमित मलोतरा है और chairman company के कुशार नरायन बजाज तो company का nearest support बहुत strong support 120 रुपीज पे है और resistance देखे पहली resistance 170 के आसपास आती है investment opportunity के लिए मेरे को company बहुत solid लगती है आपको बिल्कुल इस company में invest करना चाहिए एक regular income point of view से भी ये company continuously इसने income दी है और continuously company ने आपको dividends दिये हैं ऐसा नहीं है कि एक ही सान दी है बैक टू बैक company dividend दे रहे है और इतना ही देती है 1000% का अपने face value पर मतलब 14 रुप का 2019 में company ने 14 रुपे का dividend दिया था 2018 में company ने 12 रुपे का dividend दिया था 2017 में 11.5 का दिया था 2016 में 11.5 का दिया था per share का dividend की बात कर रहा हूँ है और 2014 में फिर से 11.5 का दिया था और 2014 में एक और बार company ने 7.6 रुपे का दिया था तो बहुत massive dividend देती है जो company में बहुत solid चीज़ है इसी के साथ अगर आपका price भी stable रहे या हलका सा भड़ भी जाए dividend के साथ ही तो आप बहुत अच्छा return इस company से कमा सकते हैं जो excellent चीज़ है मतलब मेरा मतलब दिल खुश हो गया company देखकर मैंने realize नहीं कर रहा था कि बजाज consumer care में इतना है पिछली बार भी जब वीडियो बनाई थी तब शायद ध्यान नहीं दिया इतना लेकिन मतलब बताया तो obviously मैंने customers को होई गाई अपने viewers को होई गा लेकिन मैं खुझ इतना realize नहीं कर पाया कि भाई इतना बढ़िया dividend company दे रही है कि बिल्कुल investment opportunity बहुत अच्छे है इसमें अच्छा खासा expect कर रहा हूं और बढ़िया इनके सिधात engine company है तो वह भी point of view से कोई tension लेने वाली बात नहीं है return on net worth or capital employed बहुत अच्छी है इसकी operating investing financing cash flows अगर देखें वह भी बहुत solid है तो company के लिए कोई downside नहीं दिखती है मेरे को upside बहुत अच्छी है और investment opportunity बहुत अच्छी है इसी की साथ ही अगर अगी तक अगर आपने subscribe नहीं कर रहा है तो click on the subscribe button और bell icon plus आप Yodemi के हमारे courses देख सकते हैं जहां पर आपको stocks की details में लेगी कि किस तरह investment opportunities को tap करना है कैसे investment निकालने हैं और hardcore पैसा कैसे कमाना है अगर आप investment नहीं करके पैसा नहीं कमा रहे हैं तो कोई फायदा नहीं है ये views लेकिन अगर आप investment कर रहे हो और पैसा कमा रही हो तभी फायदा है क्योंकि जो भी आप time दे रहे हो ये वीडियो देखने में return निकालो पैसे कमा उससे गुश्यार जाहीत दो आपको स्टार्ट करने अगर अब टक को इस यृध Lu आ स designed करने लिए आपको एम मेन बोक्स्याइग पैल रौब सी एप पर आपको सारी नीन, वहाँ पर आप कोई मेसेज करेंगे तो मैं रिप्लाइ करूंगा प्लस हमारी वहाँ पर और भी एक्सपर्ट जुड़े हुए हैं जो मेरे साथ असोसियेटेड हैं जो हेल्प करेंगे आपको अच्छे इंडेस्मेंट डेस्टिशन लेने में so that's about it for this video signing off from Siddhant Goyal from FinLife